नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपके स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूँ RBL Bank के एटीएम कार्ड को कैसे ब्लॉक करना है। अगर आपके एटीएम कार्ड टूट गया या अगर आपके खो गया तो उस केस में आपको यहाँ पर अपने जो भी एटीएम कार्ड है एटीएम कार्ड को ब्लॉक करना है। तो कैसे आपको यहाँ पर मोबाइल के थ्रू एटीएम कार्ड को ब्लॉक करना है, मैंने इस वाले वीडियो में आपको डिटेल्स में बताने वाला हूँ। लेकिन सबसे पहले आपको यहाँ पर जानना बहुत जरूरी है, अगर आपको एटीएम कार्ड को ब्लॉक करना है चार प्रोसेस के थ्रू यहाँ पर आप एटीएम कार्ड को ब्लॉक कर सकते हो। पहला हो गया मोबाइल बैंकिंग, दूसरा हो गया नेट बैंकिंग, तीसरा हो गया कॉल करके। जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है एक नंबर आपको मिल जाएगा, इस नंबर के थ्रू आप यहाँ पर कॉल करके अपने एटीएम कार्ड को ब्लॉक कर सकते हो। एसएमएस के थ्रू भी यहाँ पर आप एटीएम कार्ड को ब्लॉक कर सकते हो इसी नंबर के थ्रू, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। साइड में मैंने यहाँ पर नंबर दे दूंगा, इस नंबर के थ्रू यहाँ पर एसएमएस या कॉल करके भी ब्लॉक कर सकते हो। तो मैंने जो भी प्रोसेस बताने वाला हूँ मोबाइल बैंकिंग के थ्रू, तो अगर आपके पास मोबाइल बैंकिंग नहीं है, इस वाले वीडियो के नीचे मैंने इसका लिंक दे रखा हूँ, क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद आपको रजिस्टर कर लेना है। अगर आपको रजिस्टर करने में कोई भी प्रॉब्लम होता है उसके ऊपर मैंने वीडियो बना रखा हूँ, वीडियो के लिंक आपको इस वाले वीडियो के नीचे मिल जाएगा। तो पहले आपको यहाँ पर रजिस्टर कर लेना है। रजिस्टर करने के बाद मोबाइल बैंकिंग को ओपन कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर पहले ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद जो भी आपने एम पिन सेट किया था वही एम पिन फिलअप करके लॉगिन कर लेना है। अब मैंने यहाँ पर मोबाइल बैंकिंग को लॉगिन कर चुका हूँ। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है मैनेज your card. तो क्या करना है, मैनेज your card जहाँ पर भी दिखाई दे रहा है उसी के ऊपर क्लिक कर देना है। आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएगा, लेकिन आपको ध्यान रखना है कार्ड के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपके जो भी एटीएम कार्ड है वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, अगर आपके एटीएम कार्ड नहीं है तो आपके पास अप्लाई करने का नीचे ऑप्शन आ जाएगा। तो मेरा पास यहाँ पर एटीएम कार्ड है, इसी वजह से अप्लाई करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है। अगर आप चाहो तो एक एटीएम कार्ड है, दूसरा एटीएम कार्ड को अप्लाई करना है तो दूसरा एटीएम कार्ड यहाँ पर आप अप्लाई नहीं कर सकते। तो पहले आपको यहाँ पर ब्लॉक करना है। ब्लॉक करने के लिए आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा ब्लॉक अनब्लॉक कार्ड। तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाएगा कार्ड को ब्लॉक करने के लिए। अगर आप एक दो दिन के लिए ब्लॉक करने चाहते हो टेम्पोररी ब्लॉक दिखाई दे रहा है, इसी के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर आप ब्लॉक अनब्लॉक कर सकते हो। मान लीजिए अभी आपको ब्लॉक करना है, बाद में अनब्लॉक करना है, तो यही वाले प्रोसेस को आपको यहाँ पर चूज करना है। अगर आप चाहते हो परमानेंट ब्लॉक करना है तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा परमानेंट ब्लॉक, इसी के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ब्लॉक कार्ड दिखाई दे रहा है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, ब्लॉक करने से पहले एक बार आपको समझना है, उसके बाद आपको यहाँ पर ब्लॉक करना है। आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे पास ओटीपी आ चुका है, ओटीपी फिल हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर वेरीफाई दिखाई दे रहा है, वेरीफाई के ऊपर क्लिक कर देना है। इतना ही काम करने के बाद आपके जो भी एटीएम कार्ड है यहाँ पर ब्लॉक हो जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हो बैंक के तरफ से हमारे पास एसएमएस भी आ चुका है। एटीएम कार्ड तो ब्लॉक हो चुका है। अगर आप कस्टमर केयर से बात करने चाहो तो इस नंबर से भी बात कर सकते हो। पहले मैंने जो भी नंबर बताया था उसी नंबर पे आपको यहाँ पर बात कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर ओके दिखाई दे रहा है, ओके में क्लिक कर देना है। इतने ही काम करने के बाद आपके जो भी एटीएम कार्ड यहाँ पर दिखाई दे रहा था, आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे पास एटीएम कार्ड आप नहीं दिखाई दे रहे।
जैसे आपके एटीएम कार्ड ब्लॉक हो जाएगा, आपके पास इसी तरीके से अप्लाई न्यू कार्ड दिखाई दे रहा है, ऐसे आपके पास ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर तुरंत ऑप्शन नहीं आएगा। मैंने यहाँ पर दोबारा दिखा देता हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हो तुरंत यहाँ पर ऑप्शन नहीं आ रहा है, आपको यहाँ पर एक दिन तक इंतजार करना है। तो जैसे यहाँ पर एटीएम कार्ड ब्लॉक हो जाएगा, उसके बाद अप्लाई करने का भी ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप न्यू एटीएम कार्ड अप्लाई कर सकते हो। तो अगर आपके पास भी RBL bank में बैंक अकाउंट है, अगर आप चाहो तो एटीएम कार्ड को ब्लॉक करना है तो इसी तरीके से आपको यहाँ पर ब्लॉक कर लेना है। दोस्तों ये था छोटे जानकारी जानकारी को अगर आपको अच्छा लगा लाइक शेयर कमेंट करना ना भूले।